है गाइज विल्काम बेक टू माई चैनल गाइट टू इन्वेस्टिंग में तो चली शुरू करते हैं आज की वीडियो तो गाइज आज हम इस वीडियो में बात करने वाले एक बहुत अच्छी कंपनी के बारे में एंड जो लोग मार्केट में नए आते हैं तो वो लोग सबस्क्राइब संताइब करने ले तो आज तो भी कोई प्रोब्लेम बात नहीं आप लों और सबकुर्ण तरीके समझ में आ जाएगा एंड मैं आप लोगों से फंडमेंटल से ने टेकनिकल भी शो करूंगा कंपनी का वह भी सिंपिल तरीके से एंड भापे मैं आप लोगों को बताऊँगा कि अगर आप इनवेस्टमेंट करना चाहते हैं आई जेल में तो क्या इस प्राइज में कर सकते है या कौन से प्राइज में आपको इंट्री लेना सबसे ज़्यादा अच्छा होगा आप लोगों के लिए हैं तो सब कुछ आप लोगों को एक ही वीडियो में मिल जाएगा तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं काफी सारे अच्छी चीज़ है और उसमें से जो एक अच् बड़े-बड़े इनवेस्टर होता है वो बेसिकली ऐसे ही कंपनी को एक भी रुपए का कर्जा अगर ना होता है तो ही ज्यादा बहतर होता है एंड आईजील को ऊपर यहां पर एक भी रुपए का कर्जा नहीं है जीरो डेट कंपनी जो की चीज मुझे काफी अच्छा ल थे लास्ट यानिकी फ्राइडे के दिन लास्ट यानिकी 26 अब जून-जून मैने की 26 तरीक को स्टॉक का जो प्राइज है वह 0.62 पर्शन से गिर गया था यानिकी 2.75 डूपीज गिर के 442 डूपीज पे आईजील ने यहां पर अपना क्लोजिंग दिया था ओके तो चली कं थोड़ा हम यहां पर एक एक करके देख लेते सबसे पहले अगर आप देखें फाइज की चार्ट कंपनी ने 0.8 परसंट की नेगरिव डिटन यानिकी बहुत ज्यादा नेगरिव डिटन नहीं सिब 0.8 परसंट की उसके बाद आप देखेंगे वान मंत की चार्ट तो कंपन मार्केट यहां पर क्रेश हुआ था कोना वाइरस की वाई से लोकडाउन की वाई से मार्च महीने में तो स्टॉक का जो प्राइज है वह भी काफी जाधा गिरा था बर जो अच्छी चीज है वह एक कंपनी ने अपना जो गिरावाट है उसको रिकवर भी कर लिया जो चीज अगर आप देखेंगे मार्च महीने में मार्च एपरिल में दो महीने में 62 परसेंट की भी पॉस्ट्रीव रिटरन करके दिया था जिन लोगों ने यह जब स्टॉक काफी जादा गिरा था इस पॉइंट पर खड़ीदा होता एंड इस पॉइंट पर बेज जा होता तो उन् कंपणी ने यहां पर दिया है 45 परसेंट की पॉस्ट्रीव रिटरन तो अब देख सकतों कोरुना वाइरस का जो एफेक्ट है वो कंपणी में डेफिनेटली देखने को मिला था बट फिर भी कंपणी ने और लिडिया है तो ओवरल 45 परसेंट की रिटरन अभी भी कंपणी यहां पर दिया है पिछले एक साल में काफी अच्छा रिटरन काफी ज्यादा रिटरन दिया है उसके बाद अगर आप देखेंगे फाइब एस की चार्ट तो पीछले पास सालों में कंपणी ने और भी ज्यादा अच्छा रिटरन देंडे है और करिप-करीप 400-% यानिकि 400 सो पर सेंगी डीटन कंपणी ने कमा के दिए अपने इंवेस्टर को से पांस सालों में की तुथाउजन फिप्टीन में अगर आपनी कंपणी में इनवेस्ट किया होता एक लाक रुपए तो आपका जो एक लाख है 2020 में कितना होता आपका एक लाख हो जाता पांच लाक उसके बाद लास्ट में अगर आप मैक्स का चार्ट देखेंगे तो भी अब देख सकतो कंपणी का चार्ट बहुत ही जादा अच्छा है अगर आप कैलकुलेट करेंगे 2023 से लेके 2020 तक यानिकि 17 एर्स में ओवराल 17 सालों में कंपणी ने 1700 परसंट की पॉजडिव रिटन दिया यानिकि आपका जो एक लाख है उसको कंपणी ने बना दिया है 18 लैक डूपीज 18 लाख रुपई वो भी 17 सालों के अंदर अंदर हर सल आपका जो पैसा उसको डबल करक में पास सालों में एक साल में तो बहुत अच्छा रिटन कंपणी ने कामा के दिया कंपणी का चाथे काफी अच्छा है तो चलिए अब कंपणी की जो फंडमेंटल से वह हम चेक कर लेते एंड़ देखने से पहले अगर ऐसी कंपनी ऐसी निउसे इसे कंपनी इसको पर जो सब्सक्राइब कर सकते क्योंकि इस चैनलन आपको मिलेंगे बहुत अच्छा चे स्टॉक्स जाप एंड बहुत बुड़े स्टॉक्स मिलेंगे आप मेरी कहने पर इन्वेस्टमेंट ना करके आपका जो पैसा है उसको डिफिनिटली बचा सकते गाई तो चले कंपनी का एक पर्सोनली चाहता हूँ जोड़ा और गिरे एन में थोड़ा और याप बाई करूं तो सबसे पहले हम यहां पर चेक कर लेते कंपणी का वैलुएशन चुड़ू करेंगे कंपणी की मार्केट कैप के साथ तो इस कंपणी की जो क्किए है और करेंगे क्ष्थ कविल यान। की आपको थोड़ा महेंगा वेलुईशन कीक मिल आक्पनी और अच्छी कंपनी सब्सक्राइब को कम पीए में बहुत ही कम टाइम देखने को मिलेगा उसके बाद अगर आप देखें कंपणी का बुग वैलिव वह सेवेंटी टू का इपीएस अर्निंग पर शेयर है 16 का एंड डिविदेन भी कंपणी पे करते है 0.63% की डिविदेन इल्ड है कंपणी के पास चलिए अब सीधा कंपणी का जो फाइनेशल से वह यह पर हम से कर लेते हैं तो यह पर हम आगे कंपणी की फाइनेशल के उपर अब सबसे पहले हम देखेंगे क्वाटर और क्वाटर बिसस पर कंपणी ने कितना प्रॉफिट यह पर डिक्लियर किया है तो सबसे पहले मार्च 2019 की अगड़ा पर रेजल्टे देखेंगे वहाँ पर कंपणी तू हंड्रेड और ट्विल्फ करो की प्रॉफिट शो किया था काफी अच्छा प्रॉफिट है जून 2019 में प्रॉफिट आया है 211 करूर सेप्टेंबर 2019 में प् 402 क्रॉफिट कंपनी काफी अच्छा कमाता अभी करेंट सीच्विशन में अब आप देखेंगे लास्ट क्वाटर मार्च क्वाटर में कंपणी का जो या पर कहालचUSE थौड़ा गिद्ध केंगे टिसमबर क्वाटर से तो इसके वीचय रिज़न एक्ट डिसन तो लगडव कंपनी ने खुद भी बताये है अपना पेशी ऑख से बता दिया कि त टाउन की वैज़े से ओके तो यह जो रिजल्ट है आपने यह पर देखाए में आपको अनुवाल बिजस्स पर शो करता हूं रिजल्ट तब देखेंगे कंपनी का एक्चुल इंकम तो अगर आप देखेंगे 2016 में कंपनी का ओवर एक साल में प्रॉफित था पूरे एक साल में 755 करोड एंडर 2020 में कंपनी ने 1094 करोड की प्रॉफित कम है आप देख सकतो हर साल कंपनी का जो प्रॉफित है धीरे धीरे गेर जुआ यह पर काफी ज्यादा इंक्रीज हो रहा है और अल्लेडी कंपनी ने करीब करीब पास साल में 2016-17-18-19 और 2020 पास साल में आपको ना जो उसको डबल से भी ज्यादा कर लिया है तो काफी अच्छी साइन है काफी अच्छी तरह से कंपनी ने अपना प्रॉफित को इंक्रीस कहा है बहुत अच्छी कंपनी है प्रॉफिटेबल कंपनी है उसके बाद हम सीधा देख लेते श्यार होल्डिंग पैटन जो की काफी से या पर 45 परसंट का स्टेक है कोई भी चेंजिस उन्हों ने किया नहीं है अब देख सकतो 45 परसंट का स्टेक एक वी श्यार को प्लेज नहीं रखा है ए़ अब यह अब बढ़की अप्य होगया 22.77 परसंट तो फो इन्वेस्टर ने कम्पनी में अपना जो स्टेक है अप अगर अगर आप देखेंगे हैं mutual funds के holding पहले आपे 9.14 परसेंट था एंड अब थोड़ा या पर गिरीब सारी 7 परसेंट हो गया बर जो अच्छी चीज़ है कि सेप्टेंबर क्वाटर से मार्च कोटर में जो स्टेक mutual funds का वह या पर बड़ा है इंक्रीज हुआ है तो शेर होल्डिंग पैटर भी कंपणी का काफी अच्छा है अब मैं आप लोगों को शो कर देता हूँ कुछ और अच्छी इंट्रेस्टिंग चीज़ है कंपनी में जो थोड़ा और या पर टूल से fundamental tools मैं आप लोगो थोड़ा वह भी शो कर देता हूँ कि सब कुछ मैं चाहता हूँ सब कुछ आप देखिए कंपने कितना करजा है एक्च्छाल में है या नहीं जिरो डेट कंपनी है या नहीं तो मैं आप लोगों को प्रूफ या पर शो कर देता हूँ तो गाइस यहां और लार्ज कप कंपने उसके बाद P.E. अगर अब देखेंगे P.E. 27 है और चीज में आप लोगो दिखाना चाहता था वह कंपनी के बास कैश काफी अच्छा है 600 करू का कैश कंपनी के पास बट जो डेट है वह भी है 0 करू का यानकी एक भी रूपए का करजा है नहीं आप दे 27 परसंट की सेल्स क्रोथ है कंपनी के बास आड़ ओ यानके रिटन और इक्विटी भी कंपनी का काफी अच्छा है 20 परसंट की आड़ यह आड़ो सी तो और भी जादा अच्छा है 31 परसंट की आड़ो सी यह प्रॉफिट ग्रोथ है 12.37 परसंट तो अगर आप देखेंगे काफी साड़ी चीज कंपनी में काफी ज्यादा अच्छा है मुझे सबसे चीज लगी कंपनी जीडो डेट कंपनी है पर चलिए अब कंपनी के बारे में जो कुछ भी मैं अभी तक आप लोगो शो क्या सिंपील तरीके से हर चीज आप लोगो समझ में आ गया है और अगर है यह पर हम देखेंगे आईजेयल का टेक्निकल्स ओके एंड उसके बारे में बताने से पहले अगर आपने अभी भी कोई भी डी मैट अकॉंट ओपिन किया नहीं है तो आप स्टॉक्स में डेफिनेटली अकॉंट ओपिन कर सकते हो क्योंकि सबसे पहले कंपनी तो रतन टाट आप फंडिट गंपनी अनकी कंपनी में ट्रस्ट डेफिनेटली है उसके बाद देखेंगे डिसकंट ब्लोकर हैन आप लोग को तो बताएक आप ओपिन कर सकतो दूसरे दिन अगर आप करेंगे तो आपको धाइस रूपए एकाउंट ओपिनिंग फीज या पी करना पड़ेगा तो आज अगर आप खुलना चाहतो तो लिंक आप लोगों को डिस्क्रिशन में मिल जाएगा तो सबसे पहले मैंने यहां पर टोटल जो च आप लोगों सिंप्ल से बतायता हूं तो सबसे पहले जो चीज मैंने अपलाइक है वह अपलाइक करने के लिए आप लोगों इसके उपर जाना पड़ेगा मैं इसको पर क्लिक कर देता हूं तो यह अगर आप नीचे थोड़ा ढूंदेंगे तो सब कुछ आप लोगों मिल जाएगा मैंने तीन चीज़ें अपलाई करके रखा एक बॉलिंजर बैंड दूसरे मनी फ्लो इंडेक्स एंद तीसरा में सीडी तो मैंने आप लोगों को बताया था सबसे पहले बॉलिंजर बैंड के बारे में जो उपर वाला लाइन इसको कहा जाता है अपर बैंड बीच केंडल है फो लुवर बैंड के आसपास ही आपे क्लोजिंग दिया है यानि के स्टॉक का जो प्राइस है और लेडी आप लोगों को सस्ते दाम पे ही मिल रहा है ओके एंड जो केंडल से मैंने वान डे की आपे केंडल लगा के रखाए यह भी थोड़ा आप यापे चेक कर लेना तो सबसे पहले अगर बाई काना चाहते हैं इस प्राइस में भी कर सकते हैं अगर इस पोजीशन में आप खड़िता है यान कि जब यह पर लाइन को टच करता है नीचे वाले लाइन को मैं आप लोगों को दिखा यह तो एक्जक्ली प्राइस कितना होगा तो फोर करने के लिए बेस्ट ऑप्शन आप लोगे पास आ जाएगा अभी थर्टी वान है बेस्ट बाइंग तो नहीं है मनी फ्लो इंडेक्स की तरफ से पर फिट भी स्टॉक अभी आप कह सकतो कि ज्यादा खड़ीदारी स्टॉक में नहीं होड़ा है ज्यादा सेलिंग होड़ा ह यह सब मान के चल सकते हो तो अगर यह जो मनी फ्लो इंडेक्स से एटी के ऊपर चला जाता था तब हम मानते की बहुत ज्यादा यहां पर बाइंग हो चुकिए स्टॉक का प्राइस गीड़ सकता अभी और लेड़ी अप देख सकतो मनी फ्लो इंडेक्स काफी कम है में में सी है तो बड़ बाई करने से पहले कुथ का डिसी आप खड़ लेना मैं यह पर बाई करने वाला हो एंजब करूंगा अपडेट दे दूंगा तो शौट टाम के लिए मुझे लगता है स्टॉक अभी भी अगर आप लोंग टाम के लिए खरीदना चाहते हों तो अभी भी स्ट आपको कंसी कंपेनी के बड़े वीडियो चाहिए बोबी कमेंट करके जरूर बाताना ओके वीडियो देखने के लिए बहुत बाद शुक्रिया मिलते है अगले वीडियो में बाई